सलाम साथियो आप में से बहुत सारे लोग कविता बोल के वीडियो उसको देख रहे हैं उसे सराह रहे हैं, हमें इस बात के खुशी है हमारी गुजारिश है कि आपको अगर हमारा कॉंटेंट पसंद आ रहा है तो हमारे चानल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और अपने बाकी के साथियों और दोस्तों से भी शेयर करें हमें इस बात के भी बड़ी खुशी है कि हमारे एक दर्शक अली आकिप साहब ने हमें ये घुजारिश की हमसे कि हम पाश की और कविताएं पढ़ें इसलिए मैं आज आप लोगों के सामने पाश की एक कविता लेकर हाजिर हूँ और इसका शीर शक आप जानते भी होंगे सपनों का मर जाना सबसे खतरनाक होता है सपनों का मर जाना ये कविता हम पढ़ने वाले हैं आईए सुनते हैं मेहनत की लूट सबसे खतरनाक नहीं होती पुलिस की मार सबसे खतरनाक नहीं होती गड़ारी और लोग की मुठी सबसे खतरनाक नहीं होती बैठे बिठाई पकड़े जाना बुरा तो है सहमी सी चुप में जकड़े जाना बुरा तो है सबसे खतरनाक नहीं होता कपट के शोर में सही होते हुए भी दब जाना बुरा तो है जुगनुओं की लौ में पढ़ना मुठियां भीच कर वक्त निकाल ले बुरा तो है सबसे खतरनाक नहीं होता सबसे खतरनाक होता है मुर्दा शांती से भर जाना तड़का ना होना, सब कुछ सहन कर जाना, घर से निकलना काम पर और काम से लौट कर घर आना सबसे खतरनाक होता है हमारे सपनों का मर जाना सबसे खतरनाक वो घड़ी होती है, आपकी कलाई पर चलती हुई भी जो आपकी नजर में रुकी होती है सबसे खतरनाक वो आँख होती है जिसकी नजर दुनिया को मुहबबत से चुमना भूल जाती है और जो एक घटिया दोहराओ के क्रम में खो जाती है सबसे खतरनाक वो गीत होता है जो मरसिये की तरह पढ़ा जाता है आतंकित लोगों के दर्वाजों पर गुंडों की तरह अकरता है सबसे खतरनाक वो चांद होता है जो हर हत्या कांट के बाद वीरान हुए आंगन में चड़ता है लेकिन आपकी आखों में मिर्चों की तरह नहीं पढ़ता है सबसे खतरनाक वो दिशा होती है जिसमें आत्मा का सूरज डूब जाए और जिसकी मुर्दा धूब का कोई टुकड़ा आपके जिस्म के पूरब में चुप जा मेहनत की लूट सबसे खतरनाक नहीं होती कुलिस की मार सबसे खतरनाक नहीं होती ख़दारी और लोग के मुठी सबसे ख़दरनाक नहीं होते शुक्रिया